Hello friends, welcome back to my mini vlog. तो सुबह सुबह का टाइम है, घड़ी में आपको दिख रहा है पीछे सवा पाँच हो रहे हैं। मैं पाँच बजे उठ गई थी और रेडी वेडी होके मैं अपने वेट लॉस जर्नी के लिए स्टार्ट हो गई थी। मेरा वेट हो गया है सेवेंटी फाइव के जी, जैसे कि आपको दिख रहा है। बिफोर मैरिज मैं सिक्सटी के जी थी और एज अ जिम ट्रेनर थी, तो मुझको खुद अब अच्छा नहीं लगता है कि मेरा वेट बढ़ गया है, सेवेंटी फाइव हो गया, तो मुझे बहुत जल्दी अपना वेट कम करना है और इसके लिए मैं आज तैयार हुई। Today is my first day of weight loss challenge. तो मैंने खुद से ये प्रण लिया है कि तीस दिन का मैं challenge कंप्लीट करूँगी वेट लॉस का, और मैं आपको भी रिज़ल्ट दिखाऊँगी कि मैं किस तरह से अपना वेट लॉस करती हूँ। तो मैं सुबह सुबह पहुँच गई हूँ नीचे जॉगिंग के लिए। फिर मैंने कम से कम आधा घंटा जॉगिंग की और फिर पार्क में गई और पार्क में मैं कोशिश कर रही थी वर्कआउट करने की, वार्म अप करने की, बट वहाँ पे थे बंदर, तो जिस वजह से मैंने फटाफट अपना फ़ोन उठाया और भागी घर की तरफ। फिर मैंने घर पे अपना पहले स्टार्ट किया वार्म अप। जितने भी हमारे मसल्स हैं उनको पहले रिलैक्स करना होता है, वार्म करना होता है, ताकि हम वर्कआउट के लिए रेडी हो सकें, ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से हमारी बॉडी में जा पाए। एकदम से आपको वर्कआउट स्टार्ट नहीं करना होता है, क्योंकि ये सारी चीज़ें मुझे ऑलरेडी पता है, तो मुझे किसी ट्रेनर की ज़रूरत नहीं है। डेट्स वाई द रीज़न कि मैं खुद ही घर पे ये सारी चीज़ें कर रही हूँ। ऐसा नहीं है कि सोसाइटी में जिम नहीं है, जिम भी मैं वहाँ भी जा सकती हूँ, लेकिन अभी कुछ टाइम में तो, क्योंकि मिनिमम फोर फाइव डेज़ मुझे अभी मिक्स वर्कआउट ही करना है, डायरेक्टली मैं कोई वर्कआउट नहीं करूँगी वे, और वेट वाला वर्कआउट नहीं करना है, नॉर्मल योगा एंड एक्सरसाइज करनी है। और सीरियसली मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि आज मैं फिर से अपने पहले वाले ज़ोन में वापस आ गई हूँ और मुझे ये करके बहुत खुशी मिल रही है, क्योंकि बहुत टाइम से मैं सोच रही थी कि कल से स्टार्ट करूँगी, कल से स्टार्ट करूँगी, लेकिन वो कल कभी आ ही नहीं रहा था। इतना ज़्यादा आलस चढ़ गया था मुझे कि मैं अपने ज़ोन में वापस आ ही नहीं पा रही थी। लेकिन फिर भी मैंने ठाना और कोशिश करी। तो कहते हैं ना, कोशिश करने वाले को कभी हार नहीं होती, तो मेरी भी नहीं होगी। तो देखते हैं तीस दिन बाद मेरा कैसा रिज़ल्ट आता है। अब इसके बाद मैंने स्टार्ट किया सूर्य नमस्कार, और ये सबसे बेस्ट एक्सरसाइज या योगा कह सकते हैं आप। और बिगनर्स के लिए सूर्य नमस्कार एक बेस्ट एक्सरसाइज है, खासकर housewife के लिए जिनके पास बाहर जाने का टाइम नहीं होता, वो घर पे ही इसको कर सकते हैं। इसके बाद मैंने किया बटरफ्लाई, और बटरफ्लाई भी एज अ housewife आप कर सकते हैं। आफ्टर मैरिज आपको बटरफ्लाई वाली एक्सरसाइज करनी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये आपके लोअर फैट को कम करती है। इसके बाद किया मैंने मेडिटेशन। करीबन 15 मिनट्स का मेडिटेशन आप डेली के लिए बहुत रिलैक्स फील होता है और सारी नेगेटिविटी दूर हो जाती है। और ये सारी एक्सरसाइज करने का कारण मेरा यही है क्योंकि मुझे हो गया है थायराइड, और थायराइड मेरा कम नहीं हो रहा है, बढ़ ही रहा है, जिसको मुझे कंट्रोल में करना है। इसके बाद लग गई थी मुझे भूख, तो मैंने चेंज वेंज करके फ्रेश होके फिर किचन में आई और निकाला ये ब्रेड। मैं, मैं यूज़ करती हूँ आटा ब्रेड, मैदा ब्रेड बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है।
फिर सडनली याद आया कि मैं थायराइड की मेडिसिन लेना तो भूल ही गई हूँ, तो फटाफट से मेडिसिन ली और पानी लिया, फटाफट से मेडिसिन ले ली मैंने। और उसके दस मिनट बाद मुझे ब्रेकफास्ट करना था, तो मैंने इसके बाद पीनट बटर लिया और आटा ब्रेड लिया। ब्रेड को मैंने हल्के से सेका, गर्म किया, उसके बाद उसमें पीनट लगाया और देखो चम्मच में चाट चाट के खा, क्योंकि मुझे पीनट बटर बहुत पसंद है। तो इसके बाद मैंने ब्रेड के अंदर पीनट बटर लगाया और फटाफट से खा गई। I hope so आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। आज के लिए इतना ही। Stay healthy and safe. Bye bye.